असलाम अलेकुम डिया सुडेंट्स तेंथ क्लास बेटा आज हम जो आर्टिकल पढ़ने जा रहे हैं वो चैप्टर नुबर टैन का आर्टिकल है एर पैसिज हम आरेडी इसको पढ़ रहे थे हमने इसको नेसल कैवेटी और फेरिंक्स तक पढ़ दिया था प्रिब्यूस लेक्चर में अब नेस्स लेक्चर में हम इसको जेसको कंटीनियू करेंगे फेरिंक्स के बाद हमारा आर्टिकल बेटा शिफ्ट होगा लेरिंक्स के तरफ थेंट्रेकिया, ब्रॉंकाई, ब्रॉंकियूल्स, अल्विलोडक्स, अल्वॉलाई और इसको इंशाला आज हम कम्प्लीट करेंगे तो सबसे बात करते हैं लेरिंग्स के उपर वाट इस अलेरिंग्स बैटा फेरिंग्स से जो एर आती है वो लेरिंग्स में आती है तो फेरिंग्स के बाद आता है लेरिंग्स यानि हम कह सकते हैं pharynx leads to larynx larynx is a box made up of cartilage it is present between pharynx and trachea better trachea को यहां short MCQs को तोर पर याद रख ले short question भी है mcq भी है trachea is a wind pipe याद रखें larynx को vice box कहा जाता है trachea को wind pipe कहा जाता है pharynx को throat कहा जाता है याद रख लिजेगा it is also called vice box यानि larynx को vice box भी कहते हैं उसकी reason क्या है two pairs of fibrous bands are stressed यहां पर देखें यह cartilage है यहां पर कुछ pairs of bands वो stressed है यानि इसको अगर briefly दोबारा बना के देखा जाए तो यह कुछ यूँ है यह cartilage तो यहां पर fibrous bands के कुछ pairs हैं जो across stretch कियेंगे हैं just like the string of a guitar अगर अब देखें इसमें से जब air pass करेगी तो यह जो vocal cards हैं यह vibrate करेंगे जब यह vibration start करेंगे तो क्या पैदा होगी sound produce होगी अच्छा यहां भी बहुत important आप लों के लिए practical भी कहा सकते हैं अब गर बैट के सोचिएगा जरूर विडियो लेक्शर को देखते हुए कि जब भी हम सांस ले रहे होते हैं यानि हम सांस ले लेते जाएं और लेते लेते अगर कोई word bowling कोशिश करें तो तो नहीं बोल पाएंगे यानि हम सांस भी खैच रहे हो और कोई लफ़ बोलने कोशिश करें तो नहीं बोला जाएगा यह आप suppose for example मैं कहूँ जी मैं यह नाम लेना चाहता हूँ air passage way लेकर मैं सांस ले रहा हूँ मैं नहीं बोल पाँगा just say मैं सांस छोड़ूंगा फिर बोल पाँगा it means during inhalation जब air अंदर को आती है तब भी तो यह vibrate करने चाहिए तब भी तो sound produce होनी चाहिए ऐसा क्या है कि जब हम अंदर से बाहर हवा निकालते हैं तब ही sound produce होती है उसके लवा sound produce नहीं होती तो यह सोचिएगा ज़रूर यह एक आपके लिए छोटी सी activity है उसके बाद बात करते हैं trachea trachea larynx के बाद जो हमारे पास downward एक article आता है वो है trachea यानि trachea larynx के बाद आती है याद रखिएगा ठीक है तो trachea it is also called wind pipe इसको wind pipe भी कहते हैं it is about 12 cm mcq है कि इसकी length कितनी होती है 12 cm and lies in front of esophagus it means पता चला कि esophagus trachea की back side पे है यानि हवार की नाली सामने है इसकी back side पे क्या है खुरार की नाली जिसका नाम क्या है esophagus there is c-shaped cartilage to prevent collapsing of trachea when there is no air जो trachea है इसमें जो cartilage होता है वो complete ring की form में नहीं होता है उसमें जो ring होता है वो incomplete होता है वो c-shaped होता है question आ जाता है why there is c-shaped cartilage तो उसका answer यह है prevent collapsing of trachea जब trachea में कोई air ना हो तो कहीं यह आपस में collapse ना हो जाए जूड़ ना जाए उससे बचाने के लिए जो cartilage होगा वो क्या होगा c-shaped होगा तो यह था trachea trachea आगे जाके divide होता है bronchi में तो bronchi का जो article है उसमें हम देखते हैं कि trachea जो है वो जब chest cavity में जाता है ना तो chest cavity में जाने के बाद trachea दो bronchi में divide हो जाता है before entering into lungs trachea divides into two bronchi before entering into lungs each bronchus further divided into small branches bronchi is also made up of cartilage and circular smooth muscle मेटा देखें यह जो दो बनेंगे ना two bronchi यह होंगे left and right क्योंकि एक left lung हो जाएगा left पेपड़े की तरफ जाएगा एक right पेपड़े की तरफ जाएगा यानि left lung और right lung तो दो bronchi हर bronchi आगे जाके फिर further जाना वो divide होगा और divide होगा और divide होगा यानि यह दोनों है primary bronchi फिर आगे मनेंगी secondary bronchi फिर बनेंगी tertiary bronchi फिर वो आगे जाके किसमें convert होगा bronchiules में याद रखिए bronchi divide होकर क्या बनाता है bronchiules it means bronchi से air किसमें जाती है bronchiules में जाती है bronchi की inflammation को bronchitis या bronchiules की inflammation को भी bronchitis कहते हैं यह याद रख लीजेगा bronchiules कब बनेंगी यह बहुत important MCQ भी है जब bronchi का diameter एक mm या उससे क्या हो जाए लेस हो जाए तो फिर उस bronchi को क्या नाम दे दिया जाता है bronchiules का याद रखे इसमें cartilage थी लेकिर इसमें कोई cartilage नहीं होगी यह आहस्ता आहस्ता अपनी cartilage को क्या कर देगा lose कर देगा बट only it is made up of circular smooth muscle यह सिरफ किसका बना हुआ है circular muscles है जो किस form में है smooth form है muscles की ठीक है इसके बाद bronchiules के बाद हमारा जो next article होगा वो होगा alveolar duct alveolar duct जो है उसमें हम discuss करेंगे कि bronchi जो है वो कैसे divide होकर क्या बनाता है alveolar duct बनाता है ठीक है ब्रोंकाई डिवाइड हुआ bronchiules में bronchiules डिवाइड होंगी alveolar duct में एक tube है उस tube के साथ basically क्या जुड़ा हुआ है sac-like structures है जो sac-like structure को हम क्या बोलते है alveoli bronchiules divide to form alveolar ducts which have numerous sac-like structures attached to it these structures are called alveoli तो alveoli क्या है alveoli को बैटा mcq याद रखिएगे यहां से बहुत important mcq भी आएगा known as respiratory surface of the lungs याद रखे alveoli से पीछे जितना पड़ा alveoli से पड़ा पीछे alveolar duct alveolar duct से पीछे पड़ा bronchiules bronchiules से पीछे पड़ा bronchi bronchi से पीछे पड़ा trachea पीछे पड़ा अमने लेरिंक्स लेरिंक्स से पीछे पड़ा pharynx pharynx से पीछे पड़ा nasal cavity यह जितने भी organs थे न यह सारे के सारे dead organ थे इस sense में कि यहां पर कहीं पर भी gashes exchange नहीं हो रहा था सवाएक इसके alveoli के alveoli में जाके gashes exchange होता है तो respiratory surface कौन मनाता है सिरफ और सिरफ alveoli respiratory system सारे parts मनाते है लेकिन respiratory surface कौन मनाता है just alveoli each alveolus is a single celled layer epithelial sac surrounded by rich network of capillaries यह देखें हमारे पास यह alveoli है इसके गिर्द मैंने capillary बनाई है blood capillary जिसमे deoxygenated blood आ रहा है जो आ रहा है हमारी पास right arterium of heart heart का जो right arterium है वो जब pump करता है तो वो deoxygenated blood बेज़ देता है right ventricle किदर बेज़ देता है right ventricle बेज़ेगा बेटा lungs की तरफ किसलिए oxygen असल करने के लिए तो यह deoxygenated blood में oxygen क्या होगी कम करता है आ को降 गयसेट प्रेशर से कम की तरफ जाएगी यहीं कारमन एकसेट इदर जाना शुरू होगी oxygen इदर आना शूरू होगी तो बलड में oxygen का लेवल बढ़ता जाएगा carbon dioxide का कम होता जाएगा तो जो oxygenated blood होगा उसमें oxygen क्या हो जाएगी ज्यादा carbon dioxide क्या हो जाएगी कम और फिर इस oxygenated blood को बेज दिया जाएगा left arterium में जो इसको left ventricle में और जो इसको पूरी body में बेज देगा तो gaseous exchange की इस level पे होता है आज हमारा article air passage वे यहां तक बेटा अगर आप लोगं का कोई question हो regarding air passage वे previous lecture और ये वाला lecture दोनों मिला के अगर आप लोगं का कोई question हो तो आप लोग जो है मुझे question कर सकते हैं मैं उसको आप लोगं का जो है बाद में answer send कर दूँगा यहां तक बेटा कोई question हो तो लाजमी पूछी कर थैंक यू